नमस्कार दोस्तों, आज की क्लास में हम सीखेंगे कंप्यूटर सिस्टम के प्रमुख घटक, major component of a computer system. ठीक है, घटक का मतलब हो गया कंपोनेंट, कंपोनेंट का मतलब हो गया पार्ट। ठीक है, मतलब कंप्यूटर के अंदर जो जो एक छोटे छोटे पार्ट होते हैं ना, उन्हें अपन क्या कहते हैं, कंपोनेंट कहते हैं, और कंपोनेंट को हिंदी में घटक कहते हैं। ये थोड़ा सा अगर आप समझ लेंगे तो आगे आपको समझने में आसानी रहेगी। इसके अंदर सबसे पहला पॉइंट आता है हार्डवेयर घटक, मतलब हार्डवेयर कंपोनेंट। कंप्यूटर के साथ हार्डवेयर के कौन कौन से कंपोनेंट लगे होते हैं, आपको नॉर्मली मैंने बताया था C P U, keyboard, mouse, monitor, printer, scanner, ये काफी चीजें मैंने जो आपको बताई थी वो है हार्डवेयर। हार्डवेयर का मतलब क्या है, जिन्हें हम छू सकते हैं। यह एक सामान्य शब्द है। हार्डवेयर क्या है, एक सामान्य शब्द है जो एक कंप्यूटर सिस्टम के किसी भी कंपोनेंट जिसकी भौतिक स्थिति, मतलब फिजिकल प्रेजेंटेशन। फिजिकल प्रेजेंटेशन का मतलब क्या हुआ, जो हमें दिखता है। जैसे एक मैंने सी पी यू बनाया, ठीक है, अब आपने देखा होगा कंप्यूटर के साथ, ये जैसे अपना कंप्यूटर है, अब कंप्यूटर के साथ क्या है, सी पी यू पड़ा हुआ है, माउस है, कीबोर्ड है, तो ये क्या है, हमें दिख रहे हैं, क्या है, दिख रहे हैं, मतलब फिजिकल प्रेजेंटेशन, भौतिक उपस्थिति, और जिसे देखा और छुआ जा सकता है। इसे अपन देख भी सकते हैं और छू भी सकते हैं, उसे अपन क्या कहते हैं, हार्डवेयर कहते हैं। का वर्णन डिस्क्रिप्शन करने के लिए किया जाता है। ठीक है, ऐसे उपकरण, ऐसे कंपोनेंट जिन्हें देखा जा सकते हैं, छुआ जा सकता है, वो क्या हो गए, हार्डवेयर हो गए। हार्डवेयर कंपोनेंट को अक्सर इनपुट, आउटपुट, स्टोरेज, प्रोसेसिंग घटकों, प्रोसेसिंग कंपोनेंट के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। ठीक है, इसको कितने रूपों में बांटा गया है, चार भागों में। सबसे पहला क्या, जो डिवाइस सी पी यू के एक अभिन्न अंग नहीं है, मतलब सी पी यू के साथ जुड़े हुए तो हैं लेकिन सी पी यू के अंदर नहीं है, पेरिफेरल है, मतलब साथ में यूज होते हैं, इन्हें बाह्य उपकरण कहते हैं। जैसे मॉनिटर बाहर होता है, कीबोर्ड बाहर होता है, माउस बाहर होता है, लेकिन इसके साथ जुड़े हुए हैं, तो इसे अपन क्या कहते हैं, एक्सटर्नल डिवाइस तो कहते हैं, लेकिन पेरिफेरल डिवाइस के रूप में जाना जाता है। क्या जाना जाता है, पेरिफेरल, मतलब साथ साथ यूज होते हैं। पेरिफेरल आमतौर पर इनपुट, स्टोरेज और आउटपुट। इनपुट का मतलब क्या हो गया, कीबोर्ड माउस आ गया। स्टोरेज का मतलब क्या हो गया, हार्ड डिस्क जिसके अंदर डाटा रखे जाते हैं, और आउटपुट मतलब जैसे प्रिंटर, मॉनिटर या आउटपुट में आ गए।
जैसे हार्ड डिस्क अभी बता दिए, हार्ड डिस्क अभी क्या है, स्टोरेज यूनिट है। कीबोर्ड क्या है, इनपुट डिवाइस है। प्रिंटर क्या है, आउटपुट डिवाइस है। ये सभी हार्डवेयर के रूप में जाना जा रहा है, के लिए उपयोग किया जाता है। ओके, सी पी यू के रूप में एक उपकरण, सी पी यू जो है वो एक उपकरण है, को एक ही भौतिक बॉक्स, मतलब एक ही फिजिकल बॉक्स, ये एक फिजिकल है जो अपने को दिखाई दे रहा है, है ना, के बाहर होना जरूरी नहीं है। ठीक है, सी पी यू के अंदर भी उपकरण होते हैं और जो बाहर है उसे भी अपन हार्डवेयर कहते हैं। इसका सबसे अच्छा उदाहरण है हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क क्या है, सी पी यू के अंदर है, लेकिन उसे अपन छू सकते हैं, देख सकते हैं। अगर वो बाहर निकाल देंगे तो अपन उसको आराम से हाथ में लेके घूम सकते हैं, उसे छू सकते हैं, देख सकते हैं, तो उसे अपन क्या कहते हैं, हार्ड डिस्क कहते हैं। ठीक है, अब हार्ड डिस्क क्या है, सी पी यू के अंदर होती है, लेकिन वो एक पेरिफेरल डिवाइस कहलाती है, जो एक पेरिफेरल है। ठीक है, हालांकि यह आमतौर पे मेन केस के अंदर नहीं रखी जाती। कई बार ऐसा भी होता है कि हार्ड डिस्क अपन सी पी यू के साथ बाहर भी लगा सकते हैं, उसे अपन एक्सटर्नल हार्ड डिस्क कहते हैं। आमतौर पर एक कंप्यूटर में processor, main and secondary memory, power supply, सहायक हार्डवेयर को एक धातु के मेटल केस में रखा जाता है। ये जितनी भी चीजें अभी अपन ने देखी, प्रोसेसर सी पी यू के अंदर होता है, main and secondary memory, main के अंदर क्या हो गया, रैम और रोम आ गई, और सेकेंडरी में क्या हो गया, हार्ड डिस्क आ गई, इनको इसमें रखा जाता है। पावर सप्लाई सी पी यू के साथ लगी होती है, जिसके अंदर अपन पावर केबल कनेक्ट करते हैं तो सी पी यू स्टार्ट होता है और, और सी पी यू के अंदर पूरी पावर सप्लाई पहुंच जाती है। तो यहाँ पे एक क्या लगता है, पावर सप्लाई का एक बॉक्स लगा होता है ऊपर की तरफ, सी पी यू के पीछे की तरफ लगा होता है। ठीक है, सपोर्टिंग हार्डवेयर को एक धातु एक धातु की केस, मतलब मेटल केस, ये एक बॉक्स है, इस बॉक्स के अंदर सारी चीजें रखी होती है, इसे अपन क्या कहते हैं, कैबिनेट। क्या कहते हैं, कैबिनेट। ठीक है, मतलब अगर आपका कंप्यूटर कभी खराब हो जाता है और आप तो आप उसे हार्डवेयर की शॉप पे रख के आते हैं, और जब भी आप लेने जाते हैं तो आप या तो कहते हैं उससे कि मेरा सी पी यू रखा था, या आप कहते हैं मेरा यहाँ पे कैबिनेट रखा था। मतलब इस बॉक्स को अपन क्या कहते हैं, कैबिनेट, जिसके अंदर ये सारी चीजें होती हैं, इसे आमतौर पर सी पी यू कहा जाता है। ठीक है, अब आगे क्या, इनमें से अधिकांश घटक कंपोनेंट कंप्यूटर के मुख्य सर्किट बोर्ड से जुड़े होते हैं। कंप्यूटर जो होता है उसके अंदर एक क्या होता है, मदरबोर्ड होता है। इस तरह से एक बॉक्स होता है जिसे अपन क्या कहते हैं, मदरबोर्ड कहते हैं। ठीक है, अब मदरबोर्ड पे क्या होता है, ये देखो यहाँ पे आ भी गया, जिन्हें मदरबोर्ड कहा जाता है। इनमें से अधिकांश घटक कंपोनेंट कंप्यूटर के मुख्य सर्किट बोर्ड, ये सर्किट बोर्ड कहा जाता है जिसे मदरबोर्ड कहा जाता है। ठीक है, बिजली की आपूर्ति ज्यादातर घटकों के लिए बिजली आपूर्ति घटक करती है। मतलब पावर सप्लाई कंपोनेंट जो लगा होता है सी पी यू के, मैंने अभी बताया था सी पी यू जैसे ये बॉक्स है उसके अंदर सी पी यू के अंदर पीछे की तरफ एक ऐसा बॉक्स बना हुआ होता है जो पावर सप्लाई बॉक्स होता है, वो ज़्यादातर जो कंपोनेंट है उन सबको बिजली सप्लाई करता है। ठीक है, फिर आगे क्या है, सभी बाह्य उपकरण पेरिफेरल जैसे कि कीबोर्ड, मॉनिटर, कनेक्टर्स के माध्यम से जुड़े होते हैं। ये जितने भी डिवाइस है, जैसे माउस है वो भी केबल के माध्यम से सी पी यू के पीछे जुड़ा होता है, कीबोर्ड है तो वो भी केबल के माध्यम से सी पी यू से जुड़ा होता है, और मॉनिटर है तो वो भी सी पी यू से जुड़ा होता है। सी पी यू के पीछे एक पावर सप्लाई और कनेक्टर होते हैं, उनके माध्यम से ये जुड़े होते हैं। फिर आगे क्या, कंप्यूटर सिस्टम के प्रमुख हार्डवेयर घटक कौन कौन से, कंपोनेंट। हार्डवेयर में कौन कौन से आगे, अभी अपन ने पढ़ा था processor, input device, output device. Processor के अंदर क्या हो गया, सी पी यू वगैरह हो गया। इनपुट डिवाइस में कीबोर्ड माउस हो गया, आउटपुट डिवाइस में मॉनिटर हो गया, प्रिंटर हो गया, मेन मेमोरी जिसे रैम रोम कहते हैं, सेकेंडरी मेमोरी जिसमें हार्ड डिस्क आती है। ठीक है, अब आगे क्या, प्रोसेसर क्या है? प्रोसेसर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। क्या है? एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो सिलिकॉन वर्ग का बना होता है। कंप्यूटर के अंदर आप कभी सी पी यू को खोलना, सी पी यू के अंदर इस तरह से एक मदरबोर्ड होता है। मदरबोर्ड के ऊपर यहाँ पे एक एल्यूमिनियम का सर्किट बोर्ड बना होता है। सिलिकॉन वर्ग लाखों छोटे छोटे विद्युत भागों का बना होता है। ये बहुत ही छोटे छोटे विद्युत भागों का बना होता है प्रोसेसर। एक प्रोसेसर में अरबों बिलियंस ट्रांजिस्टर हो सकते हैं। ये जो प्रोसेसर है ना, उसके अंदर अरबों ट्रांजिस्टर हो सकते हैं। कितने ही ट्रांजिस्टर इसके अंदर हो सकते हैं। यह सिस्टम के भीतर मौलिक कंप्यूटिंग मतलब फंडामेंटल कंप्यूटिंग करता है। ये क्या करता है, कंप्यूटर के अंदर होता है और कंप्यूटर के अंदर जो फंडामेंटल चलते हैं उस पर कंप्यूटिंग करता है और सीधे या परोक्ष रूप से अन्य सभी घटकों को नियंत्रित करता है। प्रोसेसर क्या करता है, सभी घटक जितने भी कंपोनेंट है उनको क्या करता है, नियंत्रित करता है। इसके अंदर आपने देखा होगा सी you control unit भी बोलते हैं इसे अपन, क्या बोलते हैं, कंट्रोल यूनिट बोलते हैं, जो क्या करता है, सभी घटकों मतलब सभी कंपोनेंट को नियंत्रित करता है। प्रोसेसर को कभी कभी केंद्रीय processing unit, central processing unit या सी पी यू भी कहा जाता है। अब आप सोचेंगे सी पी यू तो क्या हुआ, ये जो कंप्यूटर के साथ लगा होता है उसे अपन सी पी यू कहते हैं। लेकिन जो मदरबोर्ड होता है, सी पी यू के अंदर एक मदरबोर्ड होता है और मदरबोर्ड के अंदर जो प्रोसेसर लगा होता है उसे अपन सी पी यू कहते हैं। क्या कहते हैं? फिर आगे क्या है, एक कंप्यूटर में एक विशेष प्रकार का प्रोसेसर होता है जैसे कि पेंटियम। ये जो सी पी यू है जिसे अपन क्या कहते हैं, प्रोसेसर। अब अपन जब कभी नया कंप्यूटर खरीदने जाते हैं तो वो पूछते हैं अपन उसको प्रोसेसर कौन सा है। तो पहले चलता था पेंटियम, उसके बाद आ गया इंटेल कोर। अब कोर में भी I three, I five, I seven ऐसे अलग अलग प्रोसेसर हो गए हैं जिसमें हाई से हाई टेक्नोलॉजी यूज किया जाती है इस प्रोसेसर के अंदर। जियोन या स्पार्क प्रोसेसर, ये भी प्रोसेसर के नाम है, ठीक है। कभी भी अगर आपके क्वेश्चन आ जाए तो प्रोसेसर किसे कहते हैं, तो इनमें से ये जो है Intel core i three, i five, i seven, ये जियोन, स्पार्क प्रोसेसर ये और पेंटियम, ठीक है। ये सारे ये प्रोसेसर के नाम है, ठीक है। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।